कोरोना वाइरस को लेकर चीन और अमेरिका के वीच में तना तनी का माहूल है चीन के सरकार ने अमेरिका पर आरोप लगाया है कि उसकी वज़ा से वुहान में कोरोना वाइरस फैल रहा है चीन के एक सरकारी अधिकारी ने कहा है अमेरिकी सेना ने वुहान में कोरोना वाइरस फैलाया था इसके बाद से ही ये पूरी दुनिया में फैला है चीन के विदेश मंत्राले के प्रवक्ता जाओ लीजियान ने पीट करते हुए कहा वहार में कॉरोना वाइरस पहलाने के लिए अमेरिकी सेना जम्मदार हो सकती है अमेरिका को इस मामले में अपनी जम्मदार याद तैक करनी होगी उसे पार दर्शिता दिखानी चाहिए जाओ लीजियान ने चीन का वचाव करते हुए कहा यूएस सेंटर फोर डिजीज कंट्रोल सीडियेस ने देशक रोबर्ट रेडफिल्ड ने भी ये कहा था कि हमारे कुछ अमेरिकी एंफ्लूएंजा की वज़ा से मारे गए हैं ये लोग चीन के कोरोना वाइरस से संक्रमित हुए होंगे इसके लिए चीन जिम्मेदार हैं जाओ ने कहा कि अमेरिका पहले अपने गिरेबान में जाग कर देखें पहले वो पूरी दुनिया को ये बताएं कि उसके कितने मरीज मरे हैं उसकी क्या तैयारी है कितने अस्पत सालों की सूची पूरी दुनिया के सामने लाएं जाओ लिजियान ने अमेरिका से कहा है कि पहले अपने मरीजों की सही संख्या का खुलासा करो अमेरिका को पहले पूरी दुनिया के सामने अपनी सच्चाई बतानी होगी उससे चीन पर आरोप लगाने से पहले अपने गिर झाल